सभी अभिभावकों तथा शिक्षार्थियों को नमस्कार। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 21 जुलाई 2020 से कक्षा पहली से बारहवीं तक के F.A.1 एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं। तो आप सभी विद्यार्थियों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। इसमें सिलेबस एक एक अप्रैल से 19 जुलाई तक का सिलेबस आने वाला है। यानी आपने जितना सिलेबस एक अप्रैल से 19 जुलाई तक का किया है, वो सारा सिलेबस इस F.A.1 एग्ज़ाम में आएगा। ठीक है? इसके अतिरिक्त यह पेपर दो तरीके से आएगा, यानी मोस्टली जो पेपर है वो आपके पास लिंक के थ्रू आएँगे और कुछ पेपर जो है वो पीडीएफ के थ्रू आएँगे। यानी कुछ तो आपके पास आएँगे लिंक के थ्रू, ठीक है, कुछ तो आएँगे लिंक के थ्रू, कुछ आएँगे पीडीएफ के थ्रू। तो पीडीएफ का जो पेपर है वो तो इजीली खुल जाएगा, पीडीएफ पे आप क्लिक करेंगे और वो खुल जाएगा, ठीक है, उसमें आपको कुछ भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है कि आप लिंक वाले पेपर को कैसे OPEN करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है कि आप लिंक वाले पेपर को कैसे OPEN करेंगे। तो कैसे करेंगे OPEN, उसके लिए हम आपको ये वीडियो जो है बनाकर दे रहे हैं कि आपको अप, अपना F.A.1 एग्जाम कैसे OPEN करना है लिंक वाला, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपको जैसे कि आपके फ़ोन में व्हाट्सएप का जो आइकन है आपको उस पर क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करते ही जो स्कूल ने आपके पास F.A.1 एग्ज़ाम जो भेजे होंगे सब्जेक्ट वाइज, वो कुछ इस तरह से आपको दिखेंगे, ठीक है। यह एक ट्रायल वीडियो है, तो हमने यहाँ पे आपके लिए लिखा है how to start F.A.1 exam, यानी ये ट्रायल वीडियो इसलिए है ताकि आपको एक्सेस करने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आपको करना क्या है, आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। आप, आपके पास जो भी एग्जाम आएगा उस पर उसको स्टार्ट करने के लिए इस लिंक पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे चलिए शुरू करते हैं। इस लिंक पे क्लिक किया हमने, तो क्लिक करते ही क्या होगा, आपका ये इस तरह से एक जो है पेज खुल जाएगा, ठीक है। ये एक ट्रायल वीडियो है, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे जैसे लिख रखा है how to start F.A.1 exam, यहाँ पे आपको अपने पेपर का नाम मिलेगा, ठीक है। तो फर्स्ट जो चीज़ होगी, यानी पहली जो चीज़ है यहाँ पे आपको क्या भरनी पड़ेगी, ईमेल एड्रेस, यानी जो आपकी ईमेल आईडी है ना, आपको वो भरनी है, ठीक है। आपके परिवार में किसी की भी हो, पेरेंट्स की हो, ठीक है, ब्रदर की हो, सिस्टर की हो, अंकल की हो, आंटी की हो, किसी की भी हो, लेकिन वो करेक्ट हो, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी वो भरनी है, ठीक है। ईमेल आईडी भरने के बाद फिर जब आप ऊपर चलेंगे, तो जब आप अपने पेज को ऊपर करेंगे तो आपको स्टूडेंट नेम दिखेगा, ठीक है। आपको यहाँ पे स्टूडेंट का नेम डालना है, यानी जो भी बच्चा है उसका नेम आपको यहाँ पे भरना है। जैसे सपोज कीजिए बच्चे का नाम है राम, ठीक है, बच्चे का नाम है राम, तो उसने हम हमें यहाँ पे क्या करना है, राम भर देना है, यानी आपको अपना नाम भरना है यहाँ पे। यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पे हमने ले लिया राम।
उसके बाद आता है फादर्स नेम, यानी उसके पिता का नाम, ठीक है। अब आपको फादर्स नेम डालना है तो जैसे यहाँ पे डाल देंगे हम मिस्टर शर्मा, ये एक एग्जाम्पल के तौर पे ले लिया हमने मिस्टर शर्मा, ठीक है। अब आगे चलें तो हम यहाँ पे एड्रेस दिखेगा, तो एड्रेस में हमें क्या करना है, एड्रेस में हमें यहाँ पे विलेज का नेम देना है, यानी आप जहाँ पे भी रहते हैं वहाँ का आपको नाम देना है, ठीक है। जैसे कामी, कराड़, कहीं पे भी जहाँ पे भी आप रह रहे हैं, तो हमने एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे डाल दिया, सपोज करो सोनीपत, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद जैसे आप देख रहे हैं फ़ोन नंबर, फ़ोन नंबर आपको भरना है यहाँ पे, ठीक है। फ़ोन नंबर जो भी आपका है, ठीक है, वो आप फ़ोन नंबर यहाँ पे डाल देंगे। तो हम एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे डाल देते हैं हमारे प्रिंसिपल सर का नंबर, ठीक है। यहाँ पे हमने अपने प्रिंसिपल सर का नंबर डाल दिया है एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, तो इस पे क्या होगा, नेक्स्ट ऑप्शन आएगा। लेकिन ध्यान रहे, जब भी, भी आप ये चीज़ देख रहे हैं, ये फॉर्म आप फिल करेंगे तो यहाँ पे रेड जो मार्क है, यानी किसी भी चीज़ के ऊपर यहाँ, यहाँ पे रेड है, रेड है, आगे भी देख रहे होगे आप, सभी पे रेड होगा। रेड का मतलब ये है कि ये चीज़ें आपको भरनी जरूरी है, यानी ये रिक्वायर्ड है। अगर आपने इनमें से एक भी नहीं भरी तो आपका पेपर जो है वो आगे नहीं जाएगा, यानी आप बेशक से नेक्स्ट पे क्लिक करते रहो, आपका फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा, आपका टेस्ट आगे नहीं बढ़ेगा। तो आपको इन सभी कॉलम्स को अच्छे से भरना है, ठीक है। Email ID, student name, father name, address, phone number, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये सब अच्छे से भर के नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे, देखिए यहाँ पे एक ईमेल एड्रेस यहाँ पे मांग रहा है, ये कह रहा है कि ये गलत है, तो हमने ईमेल एड्रेस या तो भरा नहीं है या वो गलत है, तो हम यहाँ पे अपना स्कूल का एड्रेस भर देते हैं, स्कूल का email ID SBVP KAMI Sonipat. देखिए हमने ईमेल एड्रेस छोड़ दिया था, ठीक है, ईमेल एड्रेस हमने यहाँ पे भरा ही नहीं था, तो इसने दिखा दिया this is required question, this is a required question. तो यहाँ पे ईमेल आईडी भरना ही भरना, नहीं तो ये आगे नहीं बढ़ेगा। तो S B V P Kami Sonipat at the rate Gmail dot com, ठीक है, जी मेल डॉट कॉम, ठीक है। ये स्कूल की आईडी हमने भर दी, लेकिन आपको अपनी आईडी भरनी है, ठीक है, आपको अपनी आईडी भरनी है, स्कूल की आईडी नहीं भरनी है, क्योंकि स्कूल की आईडी पे तो आपका ये जो पेपर है ये जाने वाला है, तो आप ये स्कूल की आईडी नहीं डाल सकते, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट करेंगे, तो देखिए ये देखिए नेक्स्ट हो गया, यानी हमारा जो पिछली जो इन्फॉर्मेशन थी वो हमने पूरी फिल कर दी है इसमें। तो अब यहाँ पे ये क्लिक होने के बाद ये now start exam दिखा रहा है, ठीक है। अब आप अपना एग्जाम शुरू कर सकते हैं। तो ये तो एक ट्रायल वीडियो है, इसलिए यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा, लेकिन जब आप अपना एग्जाम देंगे तो यहाँ पे एग्जाम खुल जाएगा, आपके एमसीक्यूज खुल जाएंगे।
तो एमसीक्यू सोल्व करने के बाद उसके बाद इसी तरह से आप नेक्स्ट करते रहेंगे और आपके दो दो नंबर के, तीन तीन नंबर के, पाँच पाँच नंबर के, इस तरह से आपके जो क्वेश्चन है वो OPEN होते रहेंगे, ठीक है। तो आपको जो ये पेपर करना है वो अपनी जो आंसर शीट आपके पास, जो आंसर शीट आई हुई है उस पर तो करना ही करना है, और अगर आप इस पर ONLINE एग्ज़ाम को आप इस पर भी सोल्व करें तो आपके लिए बहुत ही अच्छा आपको एक नया अनुभव होगा, ठीक है। लेकिन आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि आप एक फ़ोन से एक बार ही इस पेपर को OPEN कर पाएंगे। जो आपका लिंक वाला पेपर है उसको आप एक बार ही OPEN कर पाएंगे। अगर किसी कारणवश वो पेपर आपका बैक हो गया करते करते या आपने उसको बंद कर दिया तो आप उस फ़ोन से यानी उसी फ़ोन से दोबारा एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखें। अगर किसी कारणवश आपका पेपर बैक हो जाता है तो आप दूसरे फ़ोन में उसको व्हाट्सएप से सेंड करके फिर आप उस नंबर से आप उसको OPEN कर सकते हैं, ठीक है। यानी आपकी मेल आईडी जो है वो बदलनी पड़ेगी आपको, तब आप एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जब आप, आप आंसर शीट पे पेपर करेंगे तो आप उस पर जैसे नाम और अपनी क्लास, सब्जेक्ट और अपना पेपर तो लिखेंगे ही, ठीक है, F.A.1 exam लिखेंगे, और रोल नंबर जो है आपको आपकी पिछली क्लास वाला इस पर लिखना है, ठीक है। यानी जो आपकी पिछली क्लास में जो आपका रोल नंबर था आपको वही रोल नंबर आपकी अप, अपनी आंसर शीट पे लिखना है, ठीक है। यानी आपके पास दो तरीके हैं पेपर करने के। आपके पास जो आंसर शीट आई हुई है उस पर तो आपको करना ही करना है, ठीक है। और इसके अतिरिक्त जो ये ONLINE जब एग्ज़ाम खुलेगा तो आप इसको साथ साथ जो है वो सोल्व करते चलें, ठीक है। तो आपको एक नया अनुभव इससे प्राप्त होगा। तो एक बार दोबारा से आपको बता देते हैं, जैसे आप अपना ये लिंक OPEN करेंगे तो आपको अपनी ईमेल आईडी, जैसे कि यहाँ पे आपको एक ट्रायल के तौर पे आपको स्कूल की ईमेल आईडी और प्रिंसिपल सर का जो नंबर है वो इसमें भर के दिखाया गया था। वहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी और अपना फ़ोन नंबर भरना है, स्कूल की ईमेल आईडी और सर का नंबर यहाँ पे फिल नहीं करना है, ठीक है। ये ज़रूर ध्यान रखें। एक फ़ोन से आप एक बार ही इसको एक्सेस कर सकते हैं, यानी एक फ़ोन से एक ईमेल आईडी से आप एक ही बार इसको OPEN कर सकते हैं। अगर किसी कारणवश वो बंद हो गया तो आप उसको दोबारा OPEN नहीं कर पाएंगे, फिर आपको किसी दूसरे फ़ोन से या दूसरी ईमेल आईडी से आपको OPEN करना पड़ेगा, ठीक है। और आपको अपना रोल नंबर जो है आंसर शीट पे वो पिछली क्लास वाला यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो ये इसी तरह से आपको ये जो आपका F.A.1 exam है वो सॉल्व करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में बस यही समझाने के लिए आपको बताया गया था। तो आप सभी स्टूडेंट्स को एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं, आपके पेपर बहुत ही अच्छे हो और इसके अलावा आपका स्वास्थ्य उत्तम रहे। संस्कार भारती विद्यापीठ आपके और आपके परिवार के उत्तम स्वास्थ्य की कामना करता है। Thank you, have a nice time.